Hello everyone and welcome back to my channel. आज की वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं export of goods and services, जो कि कवर्ड है सेक्शन नंबर सेवन के अंदर। अगर इसके बारे में थोड़ा ब्रीफली डिस्कस करें तो ये बात थोड़ी ऐसे बनती है कि for example there is an exporter. ये एक एक्सपोर्टर है, देखो कितना खुश लग रहा है क्योंकि ये पैसे लेने वाला है बाहर से, बहुत सारी फॉरेन एक्सचेंज लेके आने वाला है इस एक्सपोर्ट के बदले। तो इसने कुछ एक्सपोर्ट्स किया। एक्सपोर्ट किसी भी फॉर्म में हो सकता है, it can be either goods और it can be services. बदले में he is going to receive some consideration, बदले में he is going to receive some consideration. अब यहाँ पर हमारे पास दो डिपार्टमेंट्स आते हैं। इसको अगर पूरा डिवाइड कर दिया जाए बीच में से तो फर्स्ट आता है हमारे पास, यहाँ पे आएगी कस्टम्स अथॉरिटी, कस्टम्स अथॉरिटी, या फिर अगर, अगर ये गुड्स है तो, बट अगर ये कोई सॉफ्टवेयर है या फिर कोई ऑडियो विजुअल सॉफ्टवेयर है, कुछ ऐसी कुछ चीज़ें हैं, तो उस केस के अंदर income, information technology authorities, ministry of information technology. ये तो हो गया गुड्स एंड सर्विसेज के बारे में बात। अब अगर अब बात करेंगे हम कंसिडरेशन की, तो कंसिडरेशन की अगर हम बात करें तो उसका लेना देना होगा फॉरेन एक्सचेंज से, और जहां फॉरेन एक्सचेंज इन्वॉल्व होगी वहां पर आ जाएगा हमारा आरबीआई। तो ये चीज़ ध्यान में रखेंगे कि जो भी डॉक्यूमेंटेशन, जो भी डिक्लेरेशन दी जाएगी वो अथॉरिटीज़ के पास जाएगी और फॉर आरबीआई के पास जाएगी, उनका अप्रूवल लेना पड़ेगा, उनको बताना पड़ेगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो डिक्लेरेशन सबमिट की जाएगी। अगर हम बात करें एक्सपोर्ट की, तो एक्सपोर्ट के रिगार्डिंग अगर हम कोई डिक्लेरेशन सबमिट कर रहे हैं तो उस डिक्लेरेशन में क्या होगा, तो हमें बताना होगा। अगर गुड्स की बात कर रहे हैं तो फुल वैल्यू ऑफ एक्सपोर्ट्स, कि जो हम एक्सपोर्ट करने वाले हैं उसकी कितनी वैल्यू है, कितनी अमाउंट हम रिसीव करने वाले हैं, इसका हमें पूरा डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। इन केस अगर हम उस मोमेंट पे नहीं बता सकते तो प्रिवेलिंग मार्केट कंडीशंस के हिसाब से, जो इस टाइम पे मार्केट कंडीशन है, प्रिवेलिंग मार्केट कंडीशन के हिसाब से what we expect to receive, कि हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कितनी अमाउंट हमें उसके रिगार्डिंग मिलेगी, वो हमें डिस्क्लोज करना है। और अगर हम सर्विस की बात करें तो सर्विस के अंदर एक्सपोर्ट वैल्यू नहीं आएगी, प्रिवेलिंग मार्केट कंडीशन के अकॉर्डिंग हमें जितनी वैल्यू रिसीव हो सकती है उसके बारे में यहाँ पर बात की जाएगी। So this is all there is. तो सबसे पहले एक्सपोर्टर है, गुड्स एंड सर्विसेज भेज रहा है, तो कस्टम अथॉरिटी और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से बात करनी पड़ेगी। आरबीआई का, आरबीआई के पास जाएगा, आरबीआई का कंसिडरेशन क्या रहेगा इसके अंदर कि एक टाइम पे कंसिडरेशन रिसीव हो रही है या नहीं, उसमें डिटेल्स क्या क्या होगी डिक्लेरेशन जो सबमिट की जाएगी। अब अगर हम बात करें तो आरबीआई जो है वो डायरेक्ट कर सकता है किसी भी एक्सपोर्टर को कि वो कंप्लाई करें इन रिक्वायरमेंट से, ताकि टाइम पे पैसे को रिसीव करके इंडिया के अंदर लाया जा सके। अब जो सबमिशन ऑफ डिक्लेरेशन होगी, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद हमारे पास आता है कि कुछ एग्जम्पशन दी गई हैं यहाँ पर हमारे पास इस एक्ट के अंदर, कुछ एग्जम्पशन दी गई हैं, कुछ चीज़ों को बोला गया है कि वो चीज़ें एक्सपोर्ट्स में कवर नहीं होगी। चलिए इसको यहाँ पर स्टडी मटेरियल से देखते हैं। तो अभी तक हमने देखा कि डिक्लेरेशन सबमिट की जाएगी, एक्सपोर्टर शेल सबमिट डिक्लेरेशन, जिसके अंदर फुल वैल्यू ऑफ एक्सपोर्ट होगा। अगर फुल वैल्यू एक्सपोर्ट नहीं है, अगर वो एसरटेन नहीं की जा सकती, तो प्रीवेलिंग मार्केट कंडीशन के हिसाब से कितनी अमाउंट वो एक्सपेक्ट कर रहा है रिसीव करने के लिए। उसके बाद वो आरबीआई को फर्निश करेगा some other information as may be required by the Reserve Bank for the purpose of ensuring the realisation. तो यहाँ पर जैसे हमने बात की थी कि आरबीआई का लेना देना है कंसिडरेशन से, कि जो एक्सपोर्ट करके हमें जो पैसा मिल रहा है उससे आरबीआई का लेना देना है, तो वो उसकी बात यहाँ पे करेंगे। अब यहाँ पे बात कर रहे हैं direction to the exporter to comply with the requirements for ensuring export value of goods. अब यहाँ पर अगर तुम, अ, डायरेक्शन दे सकता है आरबीआई कि direct any exporter to comply with such requirements. यहाँ पर सर्विस के बारे में बात की है कि सर्विस की डिक्लेरेशन अगर तुम कर रहे हो तो उसके अंदर आपको true and, uh, true and correct material particulars देने होंगे in relation to payment for such services. अब हमारे पास पॉइंट आता है ये वाला, जिसके अंदर हम बात कर रहे हैं एग्जम्पशंस के बारे में कि किन किन चीज़ों को एग्जेम्प्ट किया गया है। तो अगर आप फॉर एग्जांपल कुछ चीज़ें हैं जो आप इंडिया से बाहर भेज रहे हैं बट वो एक्सपोर्ट में नहीं माना जाएगा। अब वो क्या-क्या चीज़ें हैं, लेट्स टॉक अबाउट देम। सबसे पहले आएगा हमारे पास, अगर आप ट्रेड सैम्पल्स भेज रहे हैं बाहर, आपने कोई बिजनेस किया है, कोई नया प्रोडक्ट बनाया है, उसके लिए आप सैम्पल्स भेज रहे हैं जिसके बेसिस पे आपको फर्दर ऑर्डर प्लेस किए जाएँगे, वो एक्सपोर्ट मानी जाएगी। बट जो सैम्पल्स हैं that are not exports. Publicity के लिए आप फ्री में कोई मटेरियल सप्लाई कर रहे हैं, दैट इज नॉट एक्सपोर्ट। कुछ पर्सनल इफेक्ट्स ऑफ ट्रैवलर हैं, या तो वो खुद लेके जा रहा है या फिर वहाँ पहुँचने के बाद दूसरे शिप से अपना पर्सनल सामान मंगवा रहा है, उस केस में आपको अलाउ कर दिया गया है। अगर मिलिट्री, नेवल फोर्सेज या एयरफोर्स अथॉरिटीज़, अ, कुछ बाहर भेज रही हैं अपने किसी भी रीज़न की वजह से, अ, ट्रांसशिपमेंट कार्गो में या फिर गुड सप्लाई कर रहे हैं, उस केस के अंदर आपको एक्सपोर्ट नहीं माना जाएगा। अगर आप गिफ्ट कर रहे हैं और उसमें साथ में डिक्लेरेशन है by the exporter that they are not more than 5 lakh rupees in value, तो गिफ्ट कुछ भी हो सकता है बट उसकी वैल्यू 5 लाख से ज़्यादा नहीं हो सकती। अगर 5 लाख से ज़्यादा है तो उसको एक्सपोर्ट में माना जाएगा, otherwise it's just a gift. Next अगर हम बात करें तो यहाँ पर बात हो रही है ओवरहॉलिंग की। ओवरहॉलिंग में क्या होता है गाइज कि जो बड़े-बड़े, अ, एयरक्राफ्ट्स होते हैं, एयरक्राफ्ट के इंजन्स होते हैं, मे बी हो सकता है कि हमने जैसे बाहर की कंट्री से लिए होते हैं तो उनकी रिपेयरिंग और ये सब चीज़ें हम इंडिया में इनकर नहीं कर पाते, तो उस चीज़ के लिए उन एयरक्राफ्ट्स को बाहर भेजना पड़ता है। For example this is the aircraft and इसको रिपेयरिंग के लिए, ओवरहॉलिंग के लिए, ओवरहॉलिंग का मतलब ही यही होता है कि उसके कुछ पार्ट्स को चेंज किया जाता है, रिपेयर किया जाता है, तो उसके लिए हम बाहर की कंट्री में भेजते हैं, सब्जेक्ट टू द कंडीशन कि 6 मंथ्स के अंदर अंदर उसको हम वापस इंडिया में लेके आएँगे। अगर ऐसा होता है तो वो एक्सपोर्ट नहीं माना जाएगा। गाइज अब अगर ये वाला पॉइंट देखें, पॉइंट नंबर ई ए, तो ये थोड़ा सा टिपिकल सा पॉइंट है, काफ़ी अजीब सी लैंग्वेज के अंदर यहाँ पे दिया गया है, but let me simplify this this point for you. ये पॉइंट क्या कहना चाहता है कि for example there is a foreign lessor, यहाँ पर हमारे पास है फॉरेन लेसर। अब ये क्या करता है, कुछ, अ, अगर यहाँ पे देखा जाए तो हम किस किस बारे में बात कर रहे हैं, एयरक्राफ्ट, हेलीकॉप्टर या फिर, अ, कोई उनके इंजन्स या कोई ऑक्सिलरी पावर यूनिट्स। ये ऑक्सिलरी पावर यूनिट्स होती हैं जो, अ, एयरप्लेन की टेल के अंदर होती हैं, जो पावर जनरेट करती हैं। तो ये सब चीज़ें अगर आपने किसी ने लीज पर दी हैं और वो या तो पार्शली, ध्यान से देखना इसको, या तो पार्शली या फिर कंप्लीटली नॉकडाउन पोजीशन के अंदर है, पार्शली या कंप्लीटली, तो बेसिकली इंपॉर्टेंट है कि वो नॉकडाउन होनी चाहिए, वो ख़राब होनी चाहिए, टूट गई होनी चाहिए, आइदर पार्शली या कंप्लीटली, चाहे वो थोड़ा पार्ट टूटा है या वो पूरी तरह ही ख़त्म हो गया है। उस केस के अंदर अगर आप उसको वापस भेज रहे हैं उस लेसर के पास, बेस्ड किस कंडीशन पे, एक डायरेक्टर जनरल ऑफ एविएशन होता है जो इन सब चीज़ों को देख रेख करता है, इन सब चीज़ों की, बाहर से जो मंगवाते हैं भेजते हैं एविएशन रिगार्डिंग चीज़ों की, तो उसकी अगर आपके पास, अ, उसने इसको डी रजिस्टर कर दिया है, जो हमने लीज पे हमने ये एयरक्राफ्ट, हेलीकॉप्टर, इंजन और ये जो ऑक्सिलरी यूनिट ली थी, इनके इंडिया में आने के बाद एक रजिस्ट्रेशन किया गया था बाय डीजी ऑफ एविएशन, और अगर वो उसको डी रजिस्टर कर देता है, now it's no longer registered, जैसे कि गाड़ियों में होता है कि आरसी के बिना आप नहीं चला सकते, तो अगर इसकी डी रजिस्ट्रेशन हो जाती है तो वो उसी तरह माना जाएगा कि उसकी आरसी कैंसिल कर दी गई है एंड आप उसको नहीं चला पाएंगे। और अगर ऐसा हो जाता है तो उस केस के अंदर उसको एक्सपोर्ट नहीं माना जाएगा। एक दूसरी कंडीशन यहाँ पे दी गई है कि या तो आपकी जो लीज थी, ये जो लीज जिसके बारे में सबसे पहले बात की, या तो ये कंप्लीट हो गई है, इसका पीरियड कंप्लीट हो गया है, या फिर ये बीच में ही टर्मिनेट कर दी गई है। इन दोनों केसेस के अंदर भी उसको एक्सपोर्ट नहीं माना जाएगा। यहाँ पे आप एक वर्ड देखेंगे जिसको मैं आपको बुक में दिखाने वाला हूँ, वहाँ पे आएगा एक word Cape Town convention. Now what is this Cape Town convention? Cape Town convention is, uh, एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है, ट्रीटी है इंटरनेशनल, जो कि रिगार्डिंग है, uh, transfer of movable properties. Movable properties को अगर आप इधर से उधर अलग-अलग कंट्रीज़ के बीच में डील कर रहे हैं तो उस केस में ये कन्वेंशन बनाया गया है। उसमें कुछ गाइडलाइंस हैं, जबकि जैसा कि देखा जाए तो अगर ये लीज पे दे रहा है इंडिया के अंदर तो ये एयरक्राफ्ट मूवेबल है, हेलीकॉप्टर मूवेबल है, इंजन्स ये ऑक्सिलरी यूनिट्स मूवेबल हैं, तो ये इनके अंडर ये भी कव-, इसके अंडर भी कवर हो जाएंगे ये। तो I guess आपको पॉइंट समझ में आ गया होगा कि डैमेज होने पर डीजी ऑफ एविएशन ने अगर उसको डी रजिस्टर कर दिया है और आप बाहर भेज रहे हैं वापस लेसर के पास तो एक्सपोर्ट नहीं माना जाएगा। अगर वो लीज एग्रीमेंट टर्मिनेट हो गया है या कंप्लीट हो गया है तो भी वो एक्सपोर्ट नहीं माना जाएगा। सो आई होप आपको ये पॉइंट अच्छे से समझ में आ गया होगा। So all there is in this point. आप एक हल्का सा रीडिंग देंगे, you will get the idea. Next point is, ये जो गुड्स हैं इसके बारे में जिस बारे में बात की जा रही है, अगर कोई special economic zones, special economic zones, electronic hardware technology park, software technology parks और free trade zones to be re exported, कौन कौन से हो सकते हैं री एक्सपोर्ट किए जा सकते हैं? सबसे पहली बात अगर देखें तो that could be import of goods found defective. अगर गुड्स डिफेक्टिव मिले उनको आप, जो आपने गुड्स पहले इंपोर्ट किए थे इन सब ने अपने पर्पसेस के लिए वो डिफेक्टिव पाए गए और उनको रिप्लेसमेंट के लिए आपने बाहर भेजा है। दूसरा पॉइंट, आपने लोन बेसिस पे इंपोर्ट किए थे तो ऑब्वियसली आपको बाहर वापस भेजने पड़ेंगे, या फिर आपने कुछ goods free of cost import करवाए थे उनको, उन्होंने जैसे सैंपल की तरह या फिर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दिए थे और वो सरप्लस थे तो आपने उसको वापस भेज दिया। प्रोडक्शन आपने पूरा कर दिया, आपने जितने यूनिट्स बनाए थे बना लिए, उसके बाद एक्स्ट्रा बचा तो being a good citizen, being a good person आपने उसको वापस भेज दिया कि चलो ठीक है यार, फालतू में हम यहाँ वेस्ट नहीं करेंगे, आप रख लो, आप यूज़ कर लो। तो ये यहाँ पर कहा जा रहा है। इस केस के रिगार्डिंग, इन तीनों पॉइंट्स के रिगार्डिंग यहाँ पर एक चीज़ मेंशन की गई है कि जो री एक्सपोर्ट किया जा रहा है by special economic zones under intimation to the development commissioner of special economic zone, जो इनके इन जो भी जोन्स की यहाँ पर बात की जा रही है, इनका जो डेवलपमेंट कमिश्नर होगा या कंसर्न असिस्टेंट कमिश्नर या डेप्यूटी कमिश्नर, इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ, deputy commissioner, concern assistant commissioner और डेप्यूटी कमिश्नर ऑफ कस्टम्स, इन सबको इंटीमेट किया जाएगा ये भेजने से पहले। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास आता है replacement of goods exported free of charge in accordance with provisions of the foreign trade policy in force from the time being. यानी कि कुछ ऐसे गुड्स जो हमने फ्री ऑफ चार्ज एक्सपोर्ट किए हैं, रिप्लेस करके भेजे हैं उनके पास, यानी कि आपने बाहर कुछ पहले भेजा था, उसके लिए आपको कुछ रिप्लेसमेंट का कुछ पार्ट भेजना पड़ रहा है जो आप फ्री ऑफ कॉस्ट भेज रहे हो, उसके लिए आप कुछ अलग से चार्ज नहीं कर रहे हो, आपकी सर्विस कॉन्ट्रैक्ट के अंडर वो इंक्लूडेड था तो आप उसको फ्री ऑफ कॉस्ट भेज रहे हो तो आपको अलाउ होगा, आप उसको एक्सपोर्ट नहीं माना जाएगा उसको। Goods send outside India for testing subject to re import into India. अब इसका अगर आपको एग्जांपल लेके चलूँ तो फॉर एग्जांपल इंडिया में बहुत सारी ऐसी चीज़ें अब बनने लगी हैं जिसकी टेस्टिंग नहीं हो पाती। मतलब प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी इंडिया में लग चुकी है, लेकिन अगर वो प्रोडक्ट कितना एट पार है या नहीं, उसकी टेस्टिंग की फैसिलिटी इंडिया में अभी नहीं है। तो उसके लिए उन प्रोडक्ट्स को बाहर सैंपल फॉर्म में भेजा जाता है, जहाँ पे उसकी सैंपलिंग, उसकी टेस्टिंग होती है और ये डिटरमाइन किया जाता है कि वो product up to the mark है कि नहीं। अगर ऐसे किसी पर्पज़ के लिए आपने बाहर किसी गुड्स को भेजा है जो कि बाद में वापस इंडिया में आएगा, तो वो भी एक्सपोर्ट नहीं माना जाएगा। आप कोई डिफेक्टिव गुड्स बाहर भेज रहे हैं रिपेयर के लिए जो कि री इंपोर्ट होगा, इसके लिए कंडीशन दी गई है कि आपको एक सर्टिफिकेट लेना होगा ऑथराइज डीलर से इंडिया के अंदर कि ये जो एक्सपोर्ट है ये रिपेयर के लिए है जो कि री इंपोर्ट कराने वाला हूं और इसमें कोई भी transaction of foreign exchange involve नहीं है, ये आपको बताना पड़ेगा।
नेक्स्ट पॉइंट आता है exports permitted by the Reserve Bank on application made to it subject to the terms and conditions if any as stipulated in the permission. यानी कि रिजर्व बैंक अपने बेसिस पे भी किसी भी एक्सपोर्ट्स को परमिट कर सकता है एक्सपोर्ट ना कहलाया जाना। तो आई होप ये बहुत ही एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग वाली चीज़ें थी कि कुछ चीज़ें जो आप नहीं बेच रहे हो वो कौन कौन सी चीज़ें हो सकती हैं। आप ट्रेड सैंपल दे सकते हो, आप फ्री में सप्लाई कर सकते हो, आप पर्सनल इफेक्ट ले जा सकते हो, आप गिफ्ट दे सकते हो, और आपने लीज पे कुछ लिया है तो उसको वापस भेज सकते हो, अगर कोई चीज़ ख़राब हो गई उसको रिपेयर कराने के लिए भेज सकते हो। तो ये बहुत ही कॉमन से एंड कॉमन अंडरस्टैंडिंग वाले पॉइंट हैं। बट हाँ, थोड़ा सा एक बार आप इसको एक दो बार पढ़ लेंगे तो आपके दिमाग में अच्छे से ये चीज़ें बैठ जाएगी। अब अगर हम देखें तो indication of importer exporter code number, एक कोड नंबर जनरेट किया जाता है under section 7 of the foreign trade development and regulation act 1992, which shall be indicated on all copies of declaration. जो भी डिक्लेरेशन हम फाइल कर रहे थे, जो हमने पहले देखा था सबसे ऊपर, उन सारी डिक्लेरेशन के केसेस के अंदर उसको मेंशन करना जरूरी है। अब वो डिक्लेरेशन कौन-कौन सी है? डिक्लेरेशन दो टाइप की है, EDF and Softex. EDF is in duplicate, यानी कि दो कॉपीज बनेंगी इसकी, and Softex is in triplicate, यानी कि इसकी तीन कॉपीज बनेंगी। अब इनका कैसे इनको डील किया जाएगा, let's look at them. First of all अगर हम देखें तो if you look at, uh, EDF, चलिए यहाँ देखते हैं इसको डिटेल में। अगर हम ईडीएफ की बात करें तो ईडीएफ के केस के अंदर ये गुड्स के केसेस में होता है। सबसे पहले तो अगर आप गुड्स एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो आपको ये डिक्लेरेशन लगानी पड़ती है। किसके पास जाएगी गुड्स का? जैसे कि आपने बत-, मैंने आपको बताया था कि ये जाएगा कमिश्नर ऑफ कस्टम्स के पास, कमिश्नर ऑफ कस्टम्स। अब कमिश्नर ऑफ कस्टम्स क्या करेगा, एक कॉपी तो दे देगा आरबीआई के पास जो कि होगी ओरिजिनल कॉपी, और एक कॉपी देगा आपको जो एक्सपोर्टर है जो कि होगी डुप्लीकेट कॉपी। अब एक्सपोर्टर क्या करेगा, अपने पास रखेगा? नहीं, एक्सपोर्टर इसको दे देगा ऑथराइज्ड डीलर के पास, एंड ऑथराइज्ड डीलर को after the export is concluded अपने पास ये जो डॉ-, अ, डॉक्यूमेंट्स हैं, ये डुप्लीकेट कॉपी है, ये संभाल के रखनी होगी for safe keeping, record keeping भी कह सकते हैं इसको। तो this is all about EDF form. तो क्या हुआ, कस्टम्स को हमने दिया, कस्टम्स ने इसको इंस्पेक्ट किया, एक कॉपी ओरिजिनल गई आरबीआई के पास along with, uh, the declaration, and एक कॉपी गई एक्सपोर्टर के पास जिसने दिया एडी को, एडी कस्टम्स को रखेगा संभाल के। नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारे पास Softex. Now let's talk about Softex. Softex के अंदर अगर सॉफ्टवेयर है, ऑडियो विजुअल, अ, ऑडियो है, वीडियो है, कोई टेलीविजन सॉफ्टवेयर है, तो वो सब ट्रिप्लीकेट में जाएगी, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो ये आ जाएगी हमारे पास ट्रिप्लीकेट में, सो ब्रैकेट में लिख देता हूँ मैं 3। एंड किसके पास जाएगी? To the designated official ministry of Information technology, ministry of IT, क्योंकि ये सॉफ्टवेयर्स हैं, ये ऑडियो विजुअल टेलीविजन सॉफ्टवेयर्स हैं, ये सब चीज़ें हैं, तो उस केस के अंदर उसके पास जाएगी। और ये उसको सर्टिफाई करने के बाद एक डेजिग्नेटेड ऑफिशियल जो होगा इनका, वो फॉरवर्ड करेगा एक कॉपी तो आरबीआई के पास एंड एक कॉपी अगेन एक्सपोर्टर के पास, और एक्सपोर्ट उस, एक्सपोर्टर उसको सेम मैनर में डील करेगा जैसा हमने ऊपर देखा, और एक कॉपी अपने पास रिटेन कर लेगा वो जो ऑफिशियल होगा, वो जो डेजिग्नेटेड ऑफिशियल होगा वो एक कॉपी अपने पास रिटेन कर लेगा। तो ये हो गई three copies, copy number one, copy number two and copy number three, that's why it's in triplicate. तो ये सारा यहाँ पर इसके बारे में बात की गई है यहाँ पे। अब अगर हम आगे आगे चलें तो यहाँ पर ये बताया गया है कि E D F and Softex जो होगा वो रिटेन करेगा ऑथराइज डीलर। अब अगर बात करें तो evidence in support of declaration, अब अगर कोई कस्टम ऑफिसर है, कोई पोस्टल अथॉरिटी है, या फिर official of the department of electronics है जिनको डिक्लेरेशन फॉर्म सबमिट किया गया है अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए कि ड्यू कंप्लायंस के अंडर सेक्शन नंबर सेवन की ड्यू कंप्लायंस में है कि नहीं, तो वो ये एस्टेब्लिश कर सकता है। पहली बात तो कि वो एक्सपोर्टर जो है वो रेजिडेंट इन इंडिया होना चाहिए और उसका place of business in India होना चाहिए। अब यहाँ ध्यान से देखें तो there is and, this is and, यानी कि वो रेजिडेंट ऑफ इंडिया भी होना चाहिए और उसका इंडिया में प्लेस ऑफ बिजनेस भी होना ज़रूरी है। नेक्स्ट पॉइंट आता है the designation stated on the declaration is the final place of designation of the exported goods, यानी कि जो डेजिग्नेशन डिक्लेरेशन में दी गई है वो फाइनल जगह है जहां पर गुड्स एक्सपोर्ट हो रहे हैं, ये वो जगह है जहां पे वहां के इंपोर्टर ने गुड्स मंगवाए हैं। ओके, देन अगेन हमारे बारे में यहाँ पे बात की जा रही है declaration of, um, amount of full export value या फिर प्रिवेलिंग मार्केट कंडीशन के हिसाब से expected value to be realised. Next point आता है manner of payment of export value of goods. अब पेमेंट किस मैनर में की जाएगी? अब unless otherwise authorised by the Reserve Bank, Reserve Bank ने अगर अलग से कुछ ऑथराइज नहीं किया है तो फुल वैल्यू ऑफ एक्सपोर्ट जो होगी वो ऑथराइज डीलर के थ्रू ही पे की जाएगी under foreign exchange management manner of payment receipt and payment regulation 2000। अब यहाँ देखो, for the purpose of this regulation re import into India, अगर आप कोई चीज़ री इंपोर्ट कर रहे हैं तो उस केस के अंदर within the period specified for realisation of export value of the exported goods in respect of which a declaration has been made regulation 3 shall be deemed to be realization of full export value of goods. यानी कि अगर आपने कोई चीज़ बाहर भेजी थी उसको दोबारा इंडिया में लेके आ रहे हैं तो उस चीज़ को डीम्ड माना जाएगा कि ठीक है ये आपकी रियलाइजेशन हो गई है, आइदर इन गुड्स की फॉर्म में आइदर इन कैश की फॉर्म के अंदर। Next point is period within which, uh, export value of goods software services to be realise. अब कौन सा पीरियड है, किस पीरियड के अंदर अंदर हमें ये सब चीज़ों को करना है, तो इन ऑर्डिनरी केस की अगर हम बात करें तो दो केस बनते हैं यहाँ पे, एक तो ऑर्डिनरी केस और दूसरा केस बनता है इन सब अलग-अलग जोन्स के बारे में, यानी कि special economic zone, status holder exporters, export oriented units and electronic hardware technology parks. ये दो केसेस बनते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं ऑर्डिनरी केस। ऑर्डिनरी केस में नाइन मंथ्स के अंदर अंदर या फिर कोई ऐसा पीरियड जो आरबीआई ने स्पेसिफाई किया है, आपको वो रिपेट अपना पैसा यहाँ पर इंडिया में उस चीज़ का मंगवा लेना है। ओके, रिपाट्रिएटेड होना हो जाना चाहिए, रियलाइज होना जा, हो जाना चाहिए वो amount. However where the goods are exported to a warehouse, यानी कि बाहर आप सीधा आपने किसी बायर को नहीं भेजा, आपने एक वेयर हाउस में रख दिया वहां पैसा ले जाके, तो उस केस के अंदर with the permission of RBI, RBI की परमिशन से आप उस अमाउंट को, अ, फिफ्टीन मंथ्स और within such period as may be specified by RBI, वहां तक आपको टाइम, एक्सटेंडेड टाइम दे दिया गया है कि पंद्रह महीने में आप उसको सेल कर लें और उस पैसे को इंडिया के अंदर ले आएं। इस पीरियड को एक्सटेंड भी किया जा सकता है। The authorized dealer may for the sufficient and reasonable cause extend the said period. Authorized dealer के पास ये पावर दी गई है। Further, the Reserve Bank और subject to the directions issued by the bank in this behalf, यानी कि या तो रिजर्व बैंक या फिर अगर डायरेक्शन देके रिजर्व बैंक ने अगर अपने बिहाफ में ऑथराइज्ड डीलर को अलाउ किया हुआ है तो वो सफिशिएंट एंड रीजनेबल कॉज की वजह से एक्सटेंड कर सकता है उस पीरियड को। अब अगर हम बात करें यहाँ पे इन चीज़ों के बारे में, special economic zones, status holders, export oriented units, electronic hardware technology parks, software technology parks and biotechnology parks के बारे में, जो कि फॉरेन ट्रेड पॉलिसी के अंडर आते हैं, तो उनको पूरी वैल्यू मंगवानी पड़ेगी विद इन नाइन मंथ्स। यहाँ पर सच अदर पीरियड नहीं दिया गया, यहाँ पे एक स्ट्रिक्टनेस है कि आपको नाइन मंथ्स के अंदर ही मंगवाना है। जैसे कि ऊपर के केसेस, इनके अलावा हर केसेस के लिए आरबीआई कम या ज़्यादा का पीरियड आपको स्पेसिफाई कर सकता है, बट यहाँ नहीं, यहाँ पर नाइन मंथ्स आपको दिया गया है। नाइन मंथ्स मतलब नाइन मंथ्स। अब अगर हम बात करें एक्सटेंशन ऑफ पीरियड, अगर ये जो पीरियड है इसको आपको एक्सटेंड कराना है, तो provided further that the Reserve Bank और subject to the direction issued by the bank in this behalf, authorised dealer चाहे तो उस चीज़ को एक्सटेंड कर सकता है। रिजर्व बैंक अगर चाहे तो रीजनेबल एंड सफिशिएंट कॉज अगर उसके पास है तो उस केस के अंदर उसके, उसको मना कर सकता है कि आपको इस रेगुलेशन के अंडर नहीं आना है, और ये जो डायरेक्शन दी जाएगी वो रीजनेबल अपॉर्चुनिटी देने के बाद ही दी जाएगी। यानी कि अगर वो, अगर आपको यहाँ से हटा दिया जाएगा तो सच अदर पीरियड जो भी आरबीआई स्पेसिफाई करे वो भी आप पे अप्लाई हो जाएगा, आप यहाँ से बाहर हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट पॉइंट इज, इस डायरेक्शन के बाद जो एक्सपोर्टर होगा shall be govern by the provisions of sub regulation one, यानी कि ऊपर के सब रेगुलेशन वन के साथ गवर्न होगा। ठीक है, इसी चीज़ को डिटेल में दोबारा बता दिया। For the purpose this regulation the date of export in relation to the export of software in the physical form in other than physical form shall be deemed to be the date of invoice covering the export. यानी कि देखो, अगर कोई गुड्स है तो उसका तो हमें पता है कि वो किस डेट पे इंडिया को लीव कर रहा है, तो उसको एक्सपोर्ट मान लेंगे। बट अगर वो गुड्स है ही नहीं, वो सॉफ्टवेयर सेल कर रहे हैं, तो इनवॉइस के अंदर जो डेट होगी उसको डीम माना जाएगा कि वो है एक्सपोर्ट की डेट। डेट ऑफ इनवॉइस को एक्सपोर्ट डेट माना जाएगा।
Next point is submission of export documents. अब गाइज जो भी एक्सपोर्ट डॉक्यूमेंट्स होंगे, फॉर एग्जांपल पहले आपने डिक्लेरेशन फाइल की, उसके बेसिस पे आपने एक्सपोर्ट्स इनकर किया, उस एक्सपोर्ट के बाद आपको उसके डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ेंगे, अ, from the date of export के 21 डेज़ के अंदर अंदर, और अगर वो सॉफ्टवेयर है तो सर्टिफिकेशन ऑफ सॉफ्टेक्स फॉर्म के 21 डेज़ के अंदर अंदर। ये टाइम एक्सटेंड किया जा सकता है अगर there was some reason beyond the control of exporter. Next point आता है हमारे पास ट्रांसफर ऑफ डॉक्यूमेंट्स। अब ट्रांसफर डॉक्यूमेंट्स की किस बारे में बात की जा रही है, लेट्स सी। ट्रांसफर डॉक्यूमेंट की अगर हम बात करें तो there is an AD bank. Okay, first of all we will have a AD bank. अब इस एडी बैंक के पास someone other than, other than जिसने एक्सपोर्ट की डिक्लेरेशन फाइल की थी वो जाता है किस पर्पज के लिए, नेगोशिएशन के लिए, या तो, या तो वो जा रहा है नेगोशिएशन के लिए या फिर कलेक्शन के लिए, वो बाहर से कलेक्ट कर रहा है अमाउंट रिगार्डिंग द एक्सपोर्ट। तो उस केस के अंदर वो क्या-क्या लेके जा सकता है, वो अपना इनवॉइस लेके जा सकता है या फिर वो बिल ऑफ एक्सचेंज लेके जा सकता है जो एंडोर्स किया गया था उसके बिहाफ में। उस केस के अंदर अब आरबीआई इस चीज़ को प्रोसेस करेगा, पेमेंट के रिसिप्ट को प्रोसेस करेगा, और वो कैसे प्रोसेस करेगा, अगर वो डिक्लेरेशन की अमाउंट इस डॉक्यूमेंट के इक्वल है तो उस केस में RBI as it is, uh, sorry, AD bank as it is उसको प्रोसेस कर देगा। बट इन केस अगर डिक्लेरेशन की amount was lesser than the amount as stated in this invoice and bill of exchange, तो उस केस के अंदर उसको भी, इस कॉन्स्टिट्यूएंट को भी जो अदर देन एक्सपोर्टर है, ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट है जो कि अदर देन एक्सपोर्टर है, उसको भी एक्सपोर्ट डिक्लेरेशन फाइल करनी पड़ेगी और ये भी एक तरह से एक्सपोर्टर बन जाएगा under the provisions of this act, और एक्सपोर्टर के सारे प्रोविजंस इसके ऊपर अप्लाई हो जाएंगे। So this is the point जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर कोई भी, अ, ऑथराइज्ड डीलर है वो एक्सेप्ट कर सकता है नेगोशिएशन या कलेक्शन के लिए शिपिंग डॉक्यूमेंट जो कि कौन-कौन से हो सकते हैं, इनवॉइस या bill of exchange covering exports from a constituent जो कि है other than the person who filed the declaration. अब यहाँ पर बात की गई है इक्वल होने की, अगर इक्वल है तो कोई बात नहीं, बट इन केस अगर value declared in the declaration is less than the value shown in the documents, तो उस केस के अंदर इसको भी साइन करना पड़ेगा डिक्लेरेशन। नेक्स्ट पॉइंट आता है पेमेंट ऑफ एक्सपोर्ट्स। अब अगर पेमेंट की हम बात करें तो आरबीआई ने, अ, कुछ एक्टिविटीज से रिफ्रेन करने के लिए बोला है, कुछ एक्टिविटीज़ को, ऐसी एक्टिविटीज़ को ना करने के लिए बोला है जिसकी वजह से, जिन एक्टिविटीज़ की वजह से गाइज जो, अ, पेमेंट आनी है वो स्पेसिफाइड मैनर में नहीं आ पाएगी या फिर उसकी रिसिप्ट में डिले होने वाला है beyond the, the time period specified, या फिर वो फुल एक्सपोर्ट वैल्यू जो हमने डिक्लेरेशन में दी थी वो पूरी रिसीव नहीं कर रहे हैं, सब्जेक्ट टू सम डिडक्शन। अब डिडक्शन क्या होती है, फॉर एग्जांपल 1 लाख रुपीज़ का आपकी फुल एक्सपोर्ट वैल्यू थी एंड आपका जो एग्रीमेंट था उसके अंदर एक प्रोविजन था कि इन केस अगर आपकी वैल्यू या फिर आपकी जो क्वालिटी है वो अप टू द मार्क नहीं निकलती तो प्रपोर्शनेटली आप उसके प्राइस को रिड्यूस कर देंगे। तो अगर इस टाइप के कोई प्रोविजंस हैं या सम अदर डिडक्शंस हैं जो परमिसिबल हैं उतनी अमाउंट रिड्यूस करके आप रिसीव कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो परमिसिबल डिडक्शंस हैं उसके बाद आपकी अमाउंट बनती है 95,000, बट आप रिसीव कर रहे हैं 90,000, तो ये आप नहीं कर सकते। अब इन अगर ऐसा कुछ किया आपने तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? तो सबसे पहले मैं बता दूं कि अगर प्रोसीडिंग की बात की जाए तो जो पीरियड है, फॉर एग्जांपल 9 मंथ्स का पीरियड है या फिर वो 15 मंथ्स का पीरियड है, इस पीरियड तक तो आपको टाइम दिया जाएगा, आपको देखेगा आरबीआई कि हाँ आप कोई प्रॉब्लम, अ, इसको रेक्टिफाई करते हैं कि नहीं करते हैं, या फिर you be given a sufficient time. ये जैसे ही पीरियड लैप्स होगा उसके बाद आपके अगेंस्ट प्रोसीडिंग की जा सकती है इस एक्ट के अंडर, इस सेक्शन के अंडर। चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि कुछ ऐसे एक्सपोर्ट्स हैं जहां पर प्रायर अप्रूवल की जरूरत, ज़रूरत पड़ेगी। अब वो ऐसे एक्सपोर्ट कौन-कौन से हैं, सो लेट्स सी। सबसे पहले अगर हम बात करें तो कोई स्पेशल अरेंजमेंट है, यहाँ पर हम एक्सपोर्ट्स की बात कर रहे हैं, वो एक्सपोर्ट हो रहा है किसी स्पेसिफिक अरेंजमेंट के जो कि है between central government of India और सम फॉरेन स्टेट, इन दोनों के बीच में, ठीक है। या फिर कोई स्टेट, अ, रुपी क्रेडिट एक्सटेंड किया जा रहा है आपको, एक्सपोर्टर को rupee credit by the foreign state या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट, उस केस के अंदर, ये दोनों केसेस के अंदर आपको डायरेक्शंस फॉलो करनी पड़ेगी। किसकी? यहाँ पर एक, अ, अलग से ऑर्गेनाइजेशन दी गई है, अ, जिसका नाम है authority, sorry trade control authority, जो कि इंटरनेशनल ट्रेड्स को ध्यान में रखती है और वो अपने कुछ डायरेक्शंस देती है, तो उन डायरेक्शंस को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा ट्रेड कंट्रोल अथॉरिटी की। प्लस में आपको आरबीआई की रेगुलेशंस को भी देखना पड़ेगा और प्रायर अप्रूवल चाहिएगा इन सब केसेस के अंदर, इन दोनों केसेस के अंदर। अब दूसरा पॉइंट मैं अगर बताऊं कि अगर हमारा फॉर एग्जांपल एग्जिम बैंक है, वो एक्सपोर्ट को, अ, फाइनेंस करने के लिए एक लाइन ऑफ क्रेडिट देता है to a bank of foreign state या फिर a financial institution of the foreign state. इस केस के अंदर भी अगर ऐसा कोई एक्सपोर्ट हो रहा है जिसमें एग्जिम बैंक बाहर के बैंक के थ्रू किसी को फॉरेन स्टेट को, अ, बा-, बाहर के फॉरेन स्टेट के किसी बैंक को या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को लाइन ऑफ क्रेडिट दे रहा है एक्सपोर्ट रिगार्डिंग, तो उस केस के अंदर भी आपको आरबीआई का अप्रूवल लेना पड़ेगा, पहले से प्रायर अप्रूवल लेना पड़ेगा इन एक्सपोर्ट्स के रिगार्डिंग। तो ये दो पॉइंट हमारे यहाँ पे दिए गए हैं। पहला पॉइंट था central government and foreign state के बीच के अरेंजमेंट के बारे में और दूसरा पॉइंट था एग्जिम बैंक और क्रेडिट पीरियड एक्सटेंडेड के बारे में। ओके, नेक्स्ट पॉइंट हम बात करने वाले हैं delay in receipt of payment. In case there is a delay in receipt of payment, ठीक है, आप पेमेंट टाइम पे रिसीव नहीं कर रहे हैं तो आरबीआई आपको डायरेक्शन दे सकता है कि आप उस पेमेंट को रिसीव करें जो भी आपने गुड्स और सर्विस अगर सोल्ड की हैं, और इन केस वो गुड्स और सॉफ्टवेयर सोल्ड नहीं हुआ है तो उसको री इंपोर्ट कर लें इंडिया के अंदर अगर आपको सर्कमस्टांस अलाउ करते हैं within the period as specified by Reserve Bank. लेकिन इन केस में, इन केस अगर ओमिशन हो जाता है, आरबीआई आपको डायरेक्शन नहीं दे पाता, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप एब्जॉल्व हो जाएंगे इसकी कॉन्सिक्वेंसेस से, आपके ऊपर स्टिल वो कॉन्सिक्वेंसेस, आप ऐसे बैठ नहीं सकते कि यार मुझे तो आरबीआई ने बोला ही नहीं कि तुम, अ, पैसा वापस लो या फिर इंपोर्ट कराओ तो मैं नहीं करवा रहा। अगर आप टाइम पे नहीं कराते हैं ना, टाइम पे ये दोनों एक्टिविटीज़ नहीं करते हैं बिना आरबीआई के बोले भी, तो स्टिल आपके ऊपर कॉन्सिक्वेंसेज लग जाएंगे।
अब नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारे पास एडवांस के बारे में। अगर एडवांस अगेंस्ट एक्सपोर्ट्स, अगर उसकी हम बात करें तो फॉर एग्जांपल आपका ये टाइम पीरियड है, ये टाइमलाइन है, आपने यहाँ पर एडवांस रिसीव कर लिया, तो ये कहा जाता है इस एक्ट के अंडर कि आपको शिपमेंट ऑफ गुड्स करनी पड़ेगी विद इन वन ईयर के टाइम के अंदर अंदर। अब क्वेश्चन ये राइज होता है कि आपने एडवांस रिसीव कर लिया, एक साल तक आपने वो पैसा रखा हुआ है, ऐसे ही कोई भी आपको, आपका कस्टमर आपको पैसे नहीं देगा, अगर आपको पैसे मिल रहे हैं तो उसके ऊपर आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। और वो इंटरेस्ट यहाँ पे स्पेसिफाई किया गया है कि मैक्सिमम इस पीरियड का जो इंटरेस्ट होगा वो हो सकता है LIBOR, London interbank offered rate plus hundred basis points, यानी कि प्लस वन परसेंट। ये एक मैक्सिमम इंटरेस्ट है जो आपको कहा गया है कि आप इससे ज़्यादा इंटरेस्ट आप उसको पे नहीं कर सकते, अब आपका जो मर्जी हो इसके अलावा। अब एक बात यहाँ पे की जाती है कि जो जितने भी डॉक्यूमेंट्स होंगे इस रिगार्डिंग, एडवांस रिगार्डिंग, एक्सपोर्ट के रिगार्डिंग, ये सब एडी के थ्रू होके निकलेंगे। अब यहाँ पर अगर बात की जा रही है कि अगर आपको ये आपकी जो पेमेंट है एडवांस आपने रिसीव किया, आप एक साल के अंदर उसको एक्सपोर्ट नहीं कर पाए, वन ईयर के अंदर उसको एक्सपोर्ट नहीं कर पाए, तो आपको या तो वो एडवांस वापस करना है या फिर इस पीरियड के बियॉन्ड ये जो एडिशनल पीरियड मैंने यहाँ पर ऐड किया है इसका आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। अगर ऐसा कुछ करना है तो उन दोनों एक्टिविटीज़ के लिए, नंबर वन नंबर टू, दोनों एक्टिविटीज़ के लिए आपको आरबीआई का प्रायर अप्रूवल लेना पड़ेगा। उसके बिना आप कोई भी ट्रांजैक्शन इस टाइप की बियॉन्ड दिस ईयर इनकर नहीं कर सकते। इस ईयर के अंडर अंडर अगर आप एडवांस वापस कर रहे हैं, इंटरेस्ट दे इतनी अमाउंट तक पे कर रहे हैं, there is no issue. But अगर जहां ये पीरियड एक्सटेंड हुआ, जहां ये एडिशनल पीरियड ऐड हुआ, वहां आपको आरबीआई का अप्रूवल लेना पड़ेगा एडवांस वापस करने के लिए भी, उस पर इंटरेस्ट पे करने के लिए भी। अब यहाँ पर एक एग्जम्पशन दी गई है, वो एग्जम्पशन क्या दी गई है कि अगर आपके एग्रीमेंट में ही है, फॉर एग्जांपल जो आप एक्सपोर्ट करने वाले हैं वो इस नेचर की चीज़ है कि वो डेढ़ साल के अंदर बन के तैयार हो ही नहीं सकती, उसको एक साल, डेढ़ साल, दो साल कितना भी टाइम लग सकता है, तो अगर वो आपके अरेंजमेंट में है तो वहाँ आपको अलाउ कर दिया जाएगा। अगर कुछ भी मेंशन नहीं है तो ये एक साल की आपके ऊपर लिमिट और गाइडलाइन लगेगी, क्योंकि अगर ये आप पहले ही मेंशन कर देंगे तो आपकी एप्लीकेशन को, जो डिक्लेरेशन है और जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उनको उसी हिसाब से इंस्पेक्ट किया जाएगा और उसी हिसाब से उसके रिकॉर्ड मेंटेन किए जाएंगे। अब अगर हम नेक्स्ट बात करें तो आरबीआई क्या है, चलो एक बार इसको आपको स्टडी मैट से दिखा देता हूँ। तो यही वो पॉइंट है जिसके बारे में हमने डिस्कशन किया है। तो शिपमेंट एक साल के अंदर हो जानी चाहिए, मैक्सिमम इंटरेस्ट रेट ये होना चाहिए, और जो भी डॉक्यूमेंटेशन जाएगी शिपमेंट की वो राउटिंग, राउटेड थ्रू ऑथराइज डीलर होगी। यहाँ पर एक साल के बियॉन्ड वाली जो मैंने बात की उसके बारे में बात, बात की गई है, और ये हमें एग्जम्पशन दी गई है कि अगर आपका अरेंजमेंट है वो ड्यूली प्रोवाइड करता है कि शिपमेंट एक साल से ज़्यादा होगी तो वहाँ पर आपको अलाउ कर दिया जाएगा।
नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास आता है issue of directions by Reserve Bank in certain cases. कुछ ऐसे केसेस हैं जहां पे रिजर्व बैंक अपनी गाइडलाइंस दे सकता है। अब वो क्या होगी, आई सी, अ, रिजर्व बैंक ये बता सकता है कि कुछ कंडीशंस के आपको, अ, वो करना पड़ेगा किसी भी क्लास ऑफ एक्सपोर्टर्स को, किसी भी पर्टिकुलर एक्सपोर्टर को, या फिर कोई पर्टिकुलर डेस्टिनेशन वाइज आपको डायरेक्शन दी जा सकती है। वो क्या-क्या हो सकती है कि जो payment of goods and services होगी, जो आपको कंसिडरेशन आप रिसीव करने वाले होंगे, वो एक इरिवोकेबल लेटर ऑफ क्रेडिट के अंडर आएगी। यानी कि वो ऐसा लेटर ऑफ क्रेडिट होगा कि आपको वो क्रेडिट आप, आपका जो क्रेडिटर होगा वो पैसे देगा ही देगा, उसको वापस नहीं ले सकता। या फिर कोई ऐसा अरेंजमेंट और ऐसा डॉक्यूमेंट जो ऑर्डर में इंडिकेट किया जाएगा, या फिर कोई डिक्लेरेशन फर्निश करनी पड़ सकती है आपको टू द स्पेसिफाइड अथॉरिटी। अब यहाँ पर स्पेसिफाइड अथॉरिटी की अगर मैं बात करूँ तो वो यहाँ पर बताया गया है, वो स्पेसिफाइड अथॉरिटी है हमारे पास एग्जिम बैंक ऑफ इंडिया या फिर ऑथराइज डीलर। तो अगर आप एग्जिम बैंक ऑफ इंडिया को या ऑथराइज डीलर को आपको सबमिट करना पड़ेगा प्रायर अप्रूवल के लिए, जो कि सर्कमस्टांस को ध्यान में रखते हुए आपकी इस एप्लीकेशन को, आपकी इस चीज़ को विदहेल्ड भी कर सकता है, या फिर कुछ एडिशनल कंडीशंस लगा के उसको आपको अलाउ भी कर सकता है, जो कि आरबीआई के अकॉर्डिंग होगा सब कुछ। यानी कि आपको एक डिक्लेरेशन फर्निश करनी पड़ेगी स्पेसिफाइड अथॉरिटी को, जो कि है एग्जिम बैंक या फिर ऑथराइज डीलर। अब वो आपकी एप्लीकेशन को देखेगा, उस डिक्लेरेशन को देखेगा और प्रायर अप्रूवल देने से पहले वो सर्कमस्टांस को देखेगा, वो उसको आपकी इस डिक्लेरेशन को, आपकी इस कंडीशन को विदहोल्ड भी कर सकता है, या फिर आपको कुछ एडिशनल कंडीशन ऐड करके अलाउ कर सकता है कि इस अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं ट्रांजैक्शन। और जो कॉपी ऑफ डिक्लेरेशन होगी जो सबमिट की जाएगी स्पेसिफाइड अथॉरिटी को, वो सबमिट की जाएगी कुछ ऐसी अथॉरिटी ऑर्गेनाइजेशन को जो इंडिकेट करी गई, करी गई है ऑर्डर के अंदर, certifying that the value of goods और service services software, value of goods और software specified in the declaration represent the proper value thereof. ये सर्टिफाई भी करेगा वो कि जो इसमें वैल्यू दी गई है वो प्रॉपर है कि नहीं। अब यहाँ पे एक लास्ट पॉइंट है, एक्सेप्शन दी गई है कि ऐसी कोई डायरेक्शन नहीं दी जाएगी, uh, shall be given by the Reserve Bank and no approval under clause B of that sub regulation shall be withheld by the authorised dealer unless the exporter has been given reasonable opportunity of being heard with representation letter. ऐसी कोई भी डायरेक्शन उस पर अप्लाई नहीं की जाएगी अनलेस कि उसके को रीजनेबल अपॉर्चुनिटी बीइंग हर्ड नहीं दी गई है। अब बात करें हम प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट्स के बारे में, तो ये क्या पॉइंट कहता है, यहाँ पे कहता है कि अगर आपके एक्सपोर्ट है गुड्स और सर्विसेज का, वो डेफर्ड पेमेंट बेसिस के ऊपर है या फिर एग्जीक्यूशन में है किसी टर्न की प्रोजेक्ट के। टर्न की प्रोजेक्ट क्या होता है कि आप अपना फॉर एग्जांपल एक प्लॉट ऑफ लैंड है या फिर कोई भी प्रोजेक्ट है जिसके अंदर आप सामने वाले को पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं कि from the beginning to the end everything will be taken care of by that party, वो चीज़, या फिर कोई सिविल कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट, तो उस केस के अंदर जो एक्सपोर्टर होगा वो, अ, इस कॉन्ट्रैक्ट में एग्रीमेंट में एंटर करने से पहले जो प्रपोजल होगा वो प्रायर अप्रूवल के लिए अप्रूविंग अथॉरिटी के पास देगा अपना। यानी कि अगर आप टर्न की प्रोजेक्ट के अंदर या सिविल कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट के अंदर या डेफर्ड पेमेंट टर्म के अंदर, यहाँ पर तीन चीजें आ गई है। पहला आ गया डेफर्ड, सेकंड पॉइंट आ गया टर्न की, And third point आ गया हमारे पास सिविल कंस्ट्रक्शन। इन तीनों केसेस के अंदर प्रायर अप्रूवल लेना पड़ेगा आपको प्रपोजल के बेसिस पे। आपका एग्रीमेंट अभी नहीं बना है, आपने दोनों पार्टीज ने अपनी अपनी टर्म्स प्रपोज करी है, उस प्रपोजल के बेसिस पे आपको अप्रूवल लेना पड़ेगा अप्रूवल अथॉरिटी से, जो कि है EXIM bank and authorise dealer. अब वो उसको प्रपोजल को कंसिडर करेंगे, uh, in accordance with the guidelines of Reserve Bank of India from time to time. तो ये तो हो गया हमारा फर्स्ट पॉइंट प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट्स के बारे में। अब सेकंड पॉइंट अगर देखें कि अगर in case of guarantee is required to be given, यानी कि इसके पहले अगर आपको गारंटी देनी पड़ेगी कोई ना कोई अप्रूवल से पहले, लाइक एग्रीमेंट बनने से पहले you need to give some guarantee, तो उस केस के अंदर ऑथराइज डीलर के पास जाएँगे आप। The same may be issued by the authorise dealer, वो जो गारंटी है वो ऑथराइज डीलर इशू कर सकता है, या कोई person resident India being exporting company, कोई ऐसा पर्सन जो एक्सपोर्टिंग कंपनी है वो परफॉर्मेंस के लिए गारंटी दे सकता है। परफॉर्मेंस गारंटी दी जा सकती है for the project outside India for availing credit facilities whether fund based और नॉन फंड बेस्ड। अब यहाँ क्या होता है, फंड बेस्ड के अंदर आपको डायरेक्टली कैश मिलता है जिसके लिए आपकी गारंटी फर्निश की जा रही है, या फिर नॉन फंड बेस्ड के अंदर कैश का एक प्रॉमिस दिया जाता है कि इन केस नीडेड भी तो वो जो बैंक होगा ही इज प्रॉमिसिंग कि हाँ यार मैं संभाल लूंगा, मैं देख लूंगा। तो this is non fund based. Okay, कहां से? फ्रॉम एनी बैंक और financial institution outside India in connection with the execution of such project. तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है, गारंटी की अगर बात हो रही है या फिर इन प्रोजेक्ट्स की बात हो रही है, तो इन केसेस के अंदर आपको अप्रूविंग अथॉरिटी की तरफ से होके जाना पड़ेगा। गारंटी आप ऑथराइज डीलर से दिलवा सकते हैं। और उसके बाद हमारे पास ये पॉइंट यहाँ पर ख़त्म होता है एक्सपोर्ट्स का। बहुत ही प्यारा पॉइंट था, काफ़ी पॉइंट्स थे इसके अंदर। एंड आप कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आपको इस पॉइंट में कुछ भी कमी लगती है। I will make another revision video for this this topic and I hope आपको अच्छे समझ में आया हो guys. And thank you for watching and be sure to like and subscribe.